हलो गुट मॉर्निंग एब्रिवन वेल्कम बैक टू माइ न्यू व्लॉग कैसे हैं आप सभी लोग आई होप आप लोग सब बहुत अच्छी होंगे मैं भी एकदम अच्छी हूँ तो आज है दिन त्यूस्टे और मैंने सोचा कि अपना व्लॉग जो है वो मैं स्टार्ट है तो मैंने का चलो आज तो आज बनाया जाए व्लॉग और अभी फ्रेंट्स सुबा का टाइम हो रहे हैं बच्चों के हैं सुबा के साड़े साथ अब मैं करूंगी अपने घर की क्लीनिंग यह देखिए सब ऐसे ही फैला हुए है तो चलिए फटा-फट मैं कर लेती हूं घर का सारक का और वही ग्लेनिंग का उसके बाद सिर मिलोगे आप लोग से तो फ्रेंट्स नहादो कर आगी हूं मैं और यहां पर हो रही है मेरी मौर्निंग की पूचा सुबा की और देखिए जनमाश्टमी की लाइट्स वगेरा ना जो अभी निकाली नहीं मतलब लगी है अब लगी रहेंगी जब तक टेहमनी मिलने का जब तक निकलेंगी नहीं और काफी हावा चली है दिख रहा होगा आप लोगों को बहुत तेज हावा चली थी बाहर से आरी है मतलब मैंने यहां तो मैंने सीसा बंद कर रहा है लेकिन कमरे से थोड़ा सा विंडो ओपन है तो जो पुराने वाले थे ना मतलब भगवान जी की एक और थी ऐसी जूले में यह देखे मैंने उपर रख दिये तो यह थोड़ा सा वैसी पुरानी होगी नो थोड़ा काले काले लेवी रखे और नीचे जो है नय वाले रख दिये हैं पहले यह वाले नीचे रखे हुए थे पूजा करने के बाद मैं आगी हूं किचन में मैंने केले रख दिये थे बॉइल होने के लिए तो खेले बॉइल हो चुके हैं केले के कोफते बनारी हूं आज में और आप लोग सोच रहोंगे कि मेरी ड्रेस चेंज लग रही है एक्चुली ना मैं पानी भर रही थी अभी तो यहाँ पर ने चेल के निकालके मैंने उसको मैंश कर लिया है और उसके बाद यहाँ पर ढाल रही हों चार से पाच जो इसमें बैसन और मैंने देखिए यहाँ पर प्लेट दिख्री होगी आपको उसमें हरा धनिया और एक हरी मिर्च्ट काटके रखिए तो वह भी मैंने इसमें डाल लिया है अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा नमक और नमक डालने के बाद हम इसको अच्छे से हातों से इस तरीके से देखिए मसल लेंगे और पाने की डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है क्योंकि केले वैसी भी थोड़ा सा गीले रहते न और बेसन मिल म्यों स्ञेजान में ओपानी में टोड़ा से रहते तो इस से रहना सकते हैं तो घिलूर के पी की मम снच पानी त्व मैं निकाले हैं लियो को आउने मसाली तो इसलिए मैंने यहां पर सोचा कि साइड में मसाला भी साथ के साथ जो है पते यार कर लूँ तो मैंने थोड़ा सा तेल डाला है कड़ाई में उस पे मैंने यह सारी चीजें डाल दूँगी जो जो अभी हम ने दिखाया आप लोगों को यह देखिए प्याज लैसुन अध् खड़े गरब मसाले में दाल चीनी वगरा वो है और उसके बाद यहां पर एक तम बड़े बड़े तुकडों में देखिए टमाटर भी इसी में ही काटके डाल दे रही हूं फड़ा जल्दी बाजी रहती है सुबा की और जब जल्दी होता न तो ऐसी मैंने फिर अलग से का तो मैंने यहां पर हिंग जीरा डाल दिया तड़के के लिए और जो मसाला भी पेस्ट तयार किया था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है और थोड़ा सा जार में लगा है तो इसमें पानी डाल के वो भी इसमें डाल दिया है देखिए मसाला हमारा अच्छी से पकने देंगे भी बड़ा अच्छा लगता है तो ये कोफते पूरे बनके तयार हो गए और देखिए दस मिनट बाद हमारा जो मसाला है उसका ओयल भी सेपरेट हो गया बहुत अच्छी से मसाला पक चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे पानी पानी जितना डालना हो जितनी आपको ग्र कोफते मैं जाने के लिए इसको रख दिया था 10 मिनट हो गया है ग्रेवी अच्छी से मिक्स हो जाएं फिर हमने इसमें डाल दिया है सबजी बनके तयार हो गई है अभी देखिए इसमें तरी दिख रही है लेकिन थोड़े देर बाद ना बिलकुल भी नजर नहीं आएगी कि दिरे दिरे ना ये कोफते जो है न वो पानी को अब्सर्फ कर लेते हैं तो वो थोड़ा से गाड़ी हो जाती है सबजी तो ये मैंने इसको दूसरे बरतन में सर्फ कर लिया है तो ये हमारे केले के कोफते बनके परफेक्ट रेडी हो गए है उसके बाद अभी टाइम हो रह हारे को ऊटोफ और भांडत अए उश्मयली जारी ही सकूल और जब तक जाएगी तक कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ थे को तयार होते होते ही बिना उसका मुव बंद नी होता है कुछ나 कुछ बोलना होता है बोलना पेटा छुप जा क्रीम लगाना लेकिन बताती रहेगी मैंने पॉकेट में हैंकी रखा था ऐसे रखा था वो रखा यह खो गया वो खो हो गया अश्कूल में बसही बताती ही कुछ तो यहां पर उसका चुटिया बना रही हूँ और अभी आई है टूशन से तो चुटिया बना वा था वो खोल के रबड इदर उदर फेक देती है तो मैं बस वही उसका रबड ही देख रही हूँ क्योंकि अभी पांच मिनिट पहले ही मैंने देखा था है रमें जो लगा मत किया करो ना ऐसे उल्टे सीने का मत दवा उसको कुछ न कुछ करती रहेगी अभी अपना नाखुन काट लिया इसमें दाथ से गंदी लड़की खुन निकलाया उसमें तो बस इसका स्कूल बैग वगरा सब रेडी हो गया है बॉटल लंच सब कुछ तयार है यह रखी यह मैं पहले से पण नहीं रखती हूँ लास्ट में पना तिक वरना यह क्या करती है पूरी गहर में गूम लेती और वह बाहर जाती है इसको पैन के तो मिट्टी मिट्टी हो जाती है ति अया कर दो कर दो चल दी स्माइली स्कूल के लिए बाए इस अभी चली गई है स्माइली स्कूल और मैं अभी बालकनी में खड़ी कूकि उसकी भी काड़ी आई नहीं है फिलान लीचे जाके खड़ी है स्माइली और ये देखिए फ्रेंट्स हमारे प्लांट्स जिसको मैंने अभी सिफ्ट की अतना छोटे वाले गंबले में से इस बड़े गंबले में लगाया काफी जाता है जब डिलीवरी हो जाती है लेडिस की उसके बाद यह सब किया जाता है तो वही यहां पर चल रहा है अभी तो थोड़ी सी क्लिप दीने बनाई थी तो मुझे अभी भेजी है और पीछे आपको आदी दिख रहा होगा आदी एक्चुल से आया है तो स्कूल से आके यूनिफॉर्म वगएरा अपने उतार रहा था और यह अमारी लेटल प्रेंसेस भी आपको गोदी में नजर आरी है दिख रही है तो यहां पर यह अभी चल रहा है प्रोग्राम गुड़ वगएरा का बनाया जाता है गुड़ में न मेवा वगएरा डालके तो यह बनाया हैं और देखे दादी साज भी आई हुई है तो सभी लोग घड़के बड़े सभी लोग मिलके इसको बनाते हैं गुड़ को तो यह होता है लेकिन क्या तो नॉर्मल डिलिवरी में थोड़ा जल्दी होता है छटे आठवे दिन मतलब छटी में चटी पूजा होती है आठवे हलो तो फ्रेंड्स आभी बच चुके हैं साधे. और मैं अपने व्लॉग को यहींपर ंड्स कर रही हूं मैं अभी 3.50 भच गए हैं और इसमाइली को आने में सिर्फ भाए गया है आदा घंठा तो मैंने सुचा चलो अपने vlog को यही पर end करूं और फटा-फट से editing करके vlog upload करना है मुझे आज तो चलिए फिलाल आप लोगोंने vlog देखा आप लोगों को पसंद आया हो तो like चलूर कर लेना चैनल पर new है अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रीज जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में जो बैल आइगन है उसको तो बिल्कुल मत भूलना प्रेस करना चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू ब्लाग में तब तक के लिए बाई टेक केर लव यू अल बाई